रेनू, चंदन, गोपू और प्रेमचंद और प्रियंका, इन साथियों का कहना यह है कि आज हमें आप समझा दीजिए कौन। तो आज आपको कोण के बारे में क्लियर होने वाला है। भाई साहब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कोण, और कोण को इंग्लिश में angle कहते हैं। ओके, यहाँ तक आप सबको पता ही होगा। गाइज यहाँ पर आप सबको आसानी से क्या दिख रहा है, यहाँ पर गौर कीजिए। लिखा हुआ है कि दो किरणें जब किसी एक बिंदु पर मिलती है तो उससे बनने वाले आकृति को कोण कहते हैं। भाई साहब किरण आपको पता है या नहीं पता है? जैसे यहाँ पर कह रहा है कि दो किरणें, तो यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लेते हुए यार मैं आपको किरण के बारे में थोड़ा सा हिंट्स दे रहा हूँ। किरण किसे कहा जाता है, तो आपको याद रखना है कि किसी एक बिंदु से शुरू होकर अनंत तक जाने वाली रेखा को किरण कहते हैं। ओके, यानी एक जगह से शुरू होगा और बहुत दूर तक जाएगा जो भी रेखा, उस रेखा को हम किरण कहते हैं। तो यहाँ पर जो आपको दिख रहा है ये हमारा किरण है। ओके, तो किरण के बारे में आपको जानकारी आ गया होगा। तो यहाँ पर आप समझिए, यहाँ पर परिभाषा कह रहा है कि दो किरणें जब किसी एक बिंदु पर मिलती है, तो यहाँ पर आप गौर कीजिए भाई साहब, ये रहे आपके सामने बिंदु, एक बिंदु है और इस पर दो किरणें, तो इस तरह के किरणें होते हैं। तो एक किरणें यहाँ हो गया और दूसरा किरण हम इस तरह से माना के खींच लिए, इस तरह से हम खींच लिए। तो भाई साहब यहाँ पर ये जो आकृति दिख रहा है, तो यहाँ पर ये जो कोण बनेगा, सॉरी यहाँ पर ये जो आकृति बना, ये हमारा क्या है, कोण का आकृति है। तो भाई साहब कोण के बारे में आपको कुछ जानकारी प्राप्त हुआ कि नहीं हुआ? यहाँ पर परिभाषा से ये सिद्ध हो रहा है कि दो किरणें, एक ये वाला किरण और एक ये वाला किरण, दो किरण हो गए। तो यहाँ पर दो किरणें एक ही बिंदु पर गिर रहे हैं, एक ही बिंदु पर मिल रहे हैं। तो यहाँ एक बिंदु है और इस पर मिल रहे हैं। तो यहाँ पर ये जो आकृति बना है ना, यही आकृति हमारा कोण है। तो कोण के बारे में आपको कुछ भी आया कि नहीं आया? आशा करता हूँ कि आपको आ गया होगा। भाई साहब आप परिभाषा याद रखोगे ना तो आपको क्लियरली आ जाएगा। तो मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप थोड़ा कुछ भी सीखते हैं तो भाई यार वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए और जुड़े रहिए।